हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। मैं सी डी सिंह आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Tekno tube tutorials में। और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं प्रामा के आईपी कैमरे को CP Plus, Dahua या किसी अदर थर्ड पार्टी एनवीआर में कैसे कॉन्फ़िगर करें। सो दोस्तों, इसके लिए आपको कैमरे को ब्राउज़र पे ओपन कर लेना है, कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन में जाना है, नेटवर्क ऑप्शन में जाएंगे, वहाँ पे ऑप्शन दिखेगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में इंटीग्रेशन प्रोटोकॉल्स ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे इनेबल ऑन VIF पे टिक करना है। इनेबल ऑन VIF करने के बाद आप सेटिंग्स को सेव कर देंगे और सेटिंग सेव करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑन विफ यूज़र क्रिएट करना पड़ता है। सो ऑन विफ यूज़र जो होता है, आप कोई भी एक दूसरा नाम डाल सकते हैं। जस्ट लाइक अभी हम यहाँ पे एक यूज़र आईडी क्रिएट करने वाले हैं। यहाँ पे ऐड ऑप्शन पे जाएंगे और ऐड पे क्लिक करके आप यहाँ पे एक यूज़र आईडी और एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे। यूज़र नेम में हम कुछ भी डाल सकते हैं, A B C D one two three, C C T V या जो भी आपको डालना है आप उस तरीके से डाल सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे एडमिन डाल रहा हूँ, एडमिन का ए कैपिटल है और अल्फ़ा न्यूमेरिक मिनिमम एट डिजिट का पासवर्ड क्रिएट कर रहा हूँ। पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड डालना होता है और ले-, लेवल में एडमिनिस्ट्रेटर सेलेक्ट करके और इसको ओके कर देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ऑनविफ यूज़र क्रिएट कर लिया है। अब हम किसी भी third party N V R like C P plus Dahua या किसी और में भी हम इस कैमरे को मैन्युफैक्चरर में ऑनविफ या प्रोटोकॉल में ऑनविफ सेलेक्ट करके मैनुअली हम कैमरे को एनवीआर में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, दहुआ के एनवीआर में कैमरे को मैनुअली ऐड किया गया है। मैन्युफैक्चरर में ऑनविफ और IP address, user ID and password को डाल करके ओके कर देंगे। आपका कैमरा ऑनविफ प्रोटोकॉल पे ऐड हो जाएगा और स्टेटस में लाइव हो जाएगा। So friends, thank you, thanks for watching the video.